Hello friends, welcome to creative life. आज हम लोग जो है क्लास फोर की बुक से देखेंगे। चैप्टर नंबर अठारह है आंकड़े, जिसको जो है अंग्रेजी में डेटा बोला जाता है। हम लोग जो है कई बार आंकड़े कलेक्ट करते हैं, जैसे कि हमने कितने लोगों को जो है आज कितना किलोग्राम कोई सामान दिया, या फिर कौन कितनी लंबाई का है क्रम से उसको लिखना, या फिर हमने आज कितने किलोमीटर चला, फिर कल कितने किलोमीटर चले थे हम। इसी प्रकार से आंकड़े हम कलेक्ट करते हैं और उसके बाद उस पर आधारित जो है हम लोग गणनाएँ करते हैं। चलिए आज देख लेते हैं हम लोग किस प्रकार से आंकड़ों के माध्यम से हम सवाल को लगा सकते हैं और आसानी से जो है उसको व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर जो है आंकड़े डेटा दिया गया है। जैसा कि हम लोग विद्यालय आने के लिए विभिन्न साधनों का प्रयोग करते हैं, जैसे बहुत से लोग विद्यालय आते हैं तो विभिन्न प्रकार के साधनों के माध्यम से जो है वो विद्यालय आते हैं। कोई पैदल विद्यालय आता है, कोई साइकिल से, तो कोई अन्य साधनों का प्रयोग करते हैं। तो आओ हम लोग जो है अपनी कक्षा के बच्चों की सूची तैयार करते हैं कि कितने लोग किन किन साधनों से जो है विद्यालय आते हैं। तो यहाँ पर जो है शिक्षिका सबसे पहले विद्यालय में आज पैदल आने वाले बच्चे अपना हाथ ऊपर करें। तो जब टीचर ने पैदल आने वाले बच्चों को हाथ ऊपर करने के लिए कहा तो यहाँ पर जो है मीना गिनकर बताओ कि कितने बच्चे पैदल विद्यालय आए हैं। तो एक मीना बच्ची है, उसे जो है कहा गया कि आप गिन के बताओ कि कितने बच्चे जो है पैदल आए हैं। तो मीना जो है खड़ी होती है और कुल 16 बच्चे विद्यालय में पैदल आए हैं। मीना जो है गिनकर बताती है कि टोटल जो है 16 बच्चे हैं जो विद्यालय पैदल आए हैं। उसके बाद जो है शिक्षिका कहती है आप साइकिल से विद्यालय आने वाले बच्चे अपना हाथ ऊपर करें। साहिल जो है साइकिल से विद्यालय आने वाले बच्चों की संख्या गिनकर बताओ। उसके बाद टीचर जो है साहिल को कहती है साइकिल से कुल कितने बच्चे आते हैं उसको जो है काउंट करके आप बताओ। तो साहिल जो है खड़ा होकर काउंट करता है, कुल जो है चार बच्चे साइकिल से विद्यालय आए हैं। तो साहिल ने बताया कि कुल जो है चार विद्यालय साइकिल से आए हैं। फिर उसके बाद शिक्षिका, अब वे बच्चे हाथ ऊपर करें जो मोटरसाइकिल या अन्य साधनों से विद्यालय आए हैं। तो उसके बाद जो है पीटर ऐसे बच्चों की संख्या गिनकर बताओ। टीचर ने जो है मोटरसाइकिल या फिर किसी अन्य साधन से आने वाले बच्चों को गिनने के लिए किसको कहा, पीटर को। तो पीटर ने जो है खड़े होकर गिना, तो ऐसे जो है बच्चों की संख्या कितनी है, तीन है। शिक्षिका शाबाश। अब हम इसे जो है व्यवस्थित रूप से सारणी बनाकर लिखेंगे। अब इसको जो है मान लीजिए हमको सारणी के रूप में लिखना है तो किस प्रकार से लिखेंगे, आइए देख लेते हैं। हम यहाँ पर सारणी बनाएंगे। सबसे पहले क्रमांक लिखेंगे और विद्यालय आने का साधन लिखेंगे और छात्रों की संख्या लिखेंगे। सबसे क्रम संख्या एक पे हमने क्या पूछा, पैदल। पैदल कितने बच्चे आए थे, सोलह, हमने आंकड़े में लिख दिया। उसके बाद क्रम संख्या दो में क्या पूछा गया, साइकिल से कितने बच्चे आते हैं, तो साइकिल से जो है चार बच्चे आते हैं। उसके बाद क्रम संख्या तीन से पूछा गया मोटरसाइकिल एवं अन्य साधनों से कितने बच्चे आते हैं, तो जो है तीन बच्चे जो है इस प्रकार के साधन से आते हैं। अब कुल योग करेंगे हम तो यहाँ पर आप जोड़ के देखेंगे छः चार दस तीन तेरह के तीन हासिल लगाए एक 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 दो, तो कुल जो है बच्चों की संख्या कितनी है तेईस। उपर्युक्त सारणी को ध्यान से देखो और बताओ। यहाँ पर सारणी को जो है ध्यान से देखना है और बताना है। चलिए, शिक्षिका कहती हैं मीना सबसे ज्यादा बच्चे किस साधन से विद्यालय आए हैं। अब यहाँ पर सारणी आपको देखकर बतानी है सबसे ज्यादा जो है बच्चे किस साधन से आए हैं। तो मीना जो है खड़ी होती है और वो कहती है विद्यालय में सबसे ज्यादा बच्चे पैदल आए हैं, जो कि यहाँ पर संख्या क्या है सोलह दी गई है। फिर उसके बाद शिक्षिका कहती है बहुत अच्छा, टीचर जो है उसको प्रोत्साहित करती है सही आंसर देने पर। और उसके बाद राधिका सबसे कम बच्चे किस साधन से विद्यालय आए हैं, तो शिक्षिका ने राधिका से पूछा तो राधिका जो है खड़ी होकर बताती है कि सबसे कम बच्चे जो है मोटरसाइकिल या अन्य साधन से विद्यालय आए हैं। यहाँ पर आप जो है सारणी देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा तीन बच्चे ऐसे हैं जो मोटरसाइकिल या अन्य साधन से आए हैं जो कि सबसे कम हैं। तो शिक्षिका कहती है बहुत अच्छा मीना, ये जानकारी हमें कैसे मिली। तो मीना जो है बताती है कि सारणी देखकर जो है हम लोग इस जानकारी को आसानी से बता सकते हैं। इसी प्रकार से आगे भी है, इस वर्ष दो अक्टूबर को विद्यालय परिसर में स्वच्छता अभियान के दौरान विभिन्न कक्षा के बच्चों ने फेंकी गई पॉलीथीन की जो थैलियां हैं उसको एकत्रित की हैं। इन पॉलीथीन की थैलियों की संख्या निम्न सारणी में देखें। तो सभी बच्चों ने किस प्रकार से पॉलीथीन की थैलियां जो है इकट्ठा की हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं सारणी एक बनी है, क्रमांक है, कक्षा है और उसके बाद एकत्र की गई पन्नियों की संख्या है। तो आप देखेंगे क्रम संख्या एक पर कक्षा एक के बच्चों ने कितनी पन्नियां कलेक्ट की हैं, नौ पन्नियां कलेक्ट की हैं। और क्रम संख्या दो में कक्षा दो के बच्चों ने पांच पन्नियां कलेक्ट की हैं। क्रम संख्या तीन में कक्षा तीन के बच्चों ने कुल चार पन्नियां कलेक्ट की हैं। और कक्षा चार के बच्चों ने, जो कि क्रम संख्या चार पे हैं, कक्षा चार के बच्चे, इन्होंने कुल जो है छह पन्नियां कलेक्ट की हैं। और ये पांच क्रम संख्या और कक्षा पांच के बच्चे जो हैं कुल आठ पन्नियां कलेक्ट किए हैं। और इसको आप कंप्लीट करके जोड़ेंगे तो नौ पाँच चौदह, चौदह चार अट्ठारह, अठारह छः, आठ छः चौदह, चौबीस, चौबीस में आठ जोड़ेंगे तो आठ चार बारह की दो हासिल लगा एक और ये हो जाएगा दो एक तीन। तो कुल जो है आपके हो जाएंगे बत्तीस। आप इसको जो है आसानी से क्रम से जोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर शिक्षिका कहती है रजिया कुल कितनी पॉलीथीन की थैलियां एकत्र की गई हैं। तो रजिया ने यहाँ पर सारणी देखकर क्या बताया, कुल जो है बत्तीस, यहाँ पर आप देखेंगे बत्तीस लिखा गया है, बत्तीस पॉलीथीन की थैलियां एकत्र की गई हैं। उसके बाद शिक्षिका पूछती हैं साहिल किस कक्षा के बच्चों ने सर्वाधिक पॉलीथीन की थैलियां एकत्रित की है? अब यहाँ पर जो है आप देखेंगे सबसे ज़्यादा संख्या किसकी है, नौ की है, और नौ किस कक्षा के बच्चे हैं, एक के। तो यहाँ पर जो है साहिल का आंसर होगा कक्षा एक के बच्चों ने सर्वाधिक नौ पॉलीथीन की थैलियां एकत्र की हैं। शिक्षिका जो है शाबाश कहती हैं, उसको प्रोत्साहित करती हैं। उसके बाद पीटर, पीटर से कहती हैं एकत्र की गई पॉलीथीन की थैलियों की संख्या के आधार पर कक्षाओं को घटते क्रम में बताओ, मतलब घटते हुए क्रम में इसको बताना है। तो पीटर ने देखा सबसे पहले घटते क्रम में हम सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे, तो नौ, नौ क्या है, कक्षा एक है, ठीक। उसके बाद जो है आठ, आठ क्या है, कक्षा पाँच है। उसके बाद घटते क्रम में आपको जो है छः दिखेगा जो कि कक्षा चार है। उसके बाद जो है आपको पाँच दिखेगा जो कि कक्षा दो है। और उसके बाद जो है चार बच-, चार पॉलीथीन जो है पन्नियाँ कलेक्ट की गई हैं, वो बच्चे किस क्लास के हैं, तो वो तीन के बच्चे हैं। इस प्रकार से आपका ये घटते हुए क्रम में हो गया। सबसे ज़्यादा कक्षा एक के बच्चों ने कलेक्ट किया और सबसे कम जो है कक्षा तीन के बच्चों ने पन्नियाँ कलेक्ट की। शिक्षिका ने कहा वेरी गुड, बहुत अच्छा। दोनों चर्चाओं में दी गई सूचनाएं आंकड़े हैं तथा आंकड़ों की आंकड़ों को जो है आप सारणीबद्ध करने को सारणीयन या सारणी बनाना कहते हैं। इस प्रकार से आंकड़ों को जो हम सूचीबद्ध करते हैं तो ये जो है सारणीयन या फिर सारणी बनाना कहलाता है। हम लोगों ने देखा कि सारणी बनाने से दिए गए आंकड़ों से कई तरह की जानकारियां एवं सूचनाएं हमको जो है बहुत ही आसानी से मिल जाती हैं। अब यहाँ पर जो है स्वयं करो दिखा दिया गया है, तो आइए देख लेते हैं। किसी प्राथमिक विद्यालय में कक्षा चार के क्रमांक एक से पंद्रह तक के बच्चों की लंबाई सेंटीमीटर में दी गई है। अब निम्नलिखित सारणी को देखकर बताओ। यहाँ पर जो है कक्षा चार के बच्चों की जो लंबाई है वो यहाँ पर जो है सारणी में दी गई है। सबसे पहले है मदन, जो है क्या बालक है, ठीक, बालक 126 सेंटीमीटर लंबा है। उसके बाद दूसरी मीना है, वो बालिका है, वो है 113 सेंटीमीटर। उसके बाद राहुल है जो कि क्या है, बालक है, 118 सेंटीमीटर। उसके बाद गोलू है, ये भी बालक है, 122 सेंटीमीटर। उसके बाद जो है शीतल है, ये जो है बालिका है, 109 सेंटीमीटर। उसके बाद सलमा है, ये भी बालिका है, 110 सेंटीमीटर। और उसके बाद जो है आफरीन है, ये भी जो है बालिका है, 111 सेंटीमीटर। उसके बाद पीटर है, ये जो है बालक है, 126 सेंटीमीटर। उसके बाद मारिया है, ये बालिका है, 112 सेंटीमीटर। उसके बाद बलविंदर सिंह है जो कि बालक है और ये जो है 128 सेंटीमीटर है।
उसी प्रकार से अनवर, ये भी बालक है 123 सेंटीमीटर। सीमा जो है बालिका है 114 सेंटीमीटर। रजिया, ये भी जो है बालिका है 107 सेंटीमीटर। राजू बालक है 124 सेंटीमीटर और साहिल जो है ये भी बालक है और ये जो है 125 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर कुछ सारणी के प्रश्न भी दिए गए हैं। सारणी में कुल कितने बालक और कितनी बालिकाएं शामिल हैं? तो यहाँ पर हमने जो है बालक को लाल से डिनोट किया है, तो आप इसको गिन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो बालक कितने हैं? तो बालक है यहाँ पर आठ। अब कुल संख्या आपकी पंद्रह है, तो बालिकाएं आपकी कितनी हो जाएंगी? तो बालिका जो है आप पंद्रह में से आठ घटा देंगे तो ये हो जाएगा आपका सात। इस प्रकार से आप इसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आप इसको गिन भी सकते हैं, बालिका भी गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, उसके बाद छः सात, इसको इस प्रकार से आप गिन सकते हैं। अब यहाँ पर अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, कितने बच्चों की लंबाई 120 सेंटीमीटर या उससे अधिक है? 120 सेंटीमीटर जो है कितने बच्चों की लंबाई है या उससे अधिक है? तो यहाँ पर एक जो है 120 से ज़्यादा है, ठीक, एक और ये दो, फिर उसके बाद आगे जाएंगे आप तो ये तीन, फिर ये चार, फिर ये पाँच, फिर उसके बाद जो है यहाँ पर छः और फिर यहाँ पर सात। तो सात बच्चे ऐसे हैं जिनकी लंबाई जो है 120 सेंटीमीटर से अधिक है। अब यहाँ पर पूछ रहा है कितने बच्चों की लंबाई 110 सेंटीमीटर या उससे कम है। 110 सेंटीमीटर या उससे कम में एक यहाँ पर 109, फिर 110, फिर उसके बाद जो है यहाँ पर 107। कुल कितने बच्चे हैं यहाँ पर? यहाँ पर कितने बच्चों की लंबाई 110 से कम है, तो यहाँ पर तीन, और इसको हमने जो है निकाला था ये है सात। इस प्रकार से इसको आप सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ पर पूछ रहा है सबसे लंबे बालक और सबसे लंबी बालिका का नाम बताओ। सबसे लंबा बालक इसमें कौन है? सबसे पहले सबसे जो ज़्यादा लंबाई है उसको हम देखेंगे, 128 जो है सबसे ज़्यादा लंबाई है, और ये बालक है, कौन है ये? बलविंदर सिंह। तो यहाँ पर जो है बालक का नाम आ जाएगा 128 सेंटीमीटर, कौन है? बलविंदर सिंह, ठीक है। अब उसके बाद जो है क्या पूछ रहा है, सबसे लंबी बालिका की। अब बालिकाओं में हम देखेंगे, बालिकाओं में जो है सबसे लंबाई ज़्यादा किसकी है, तो यहाँ पर आप देखेंगे 107 है, 114 है और बालिकाओं में 112 है, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा है वो सबसे ज़्यादा है 114, ठीक। और 114 पे कौन है? सीमा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे 114 सेंटीमीटर, कौन है यहाँ पर? सीमा है।
इस प्रकार से आप इसको जो है सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ पर सबसे छोटे पांच बच्चों की लंबाई जो है बढ़ते क्रम में हमको दिखानी है। तो पांच बच्चे हमको ऐसे खोजने हैं जो कि सबसे छोटे हैं, बढ़ते हुए क्रम में हमको दिखाना है। सबसे छोटे बच्चे में हम पहले देख लेंगे सबसे छोटा इसमें कौन है, तो यहाँ पर 107 है सबसे छोटा। 107 में ये कौन है, इसको हम आगे देख लेंगे। ये जो है बालिका है, इसका नाम क्या है, रजिया है। ठीक, अब इसके बाद जो है 107 के बाद 108 यहाँ पर है नहीं, तो 109 हम खोजेंगे। तो 109 यहाँ पर है, ये भी बालिका है, इसका नाम क्या है, शीतल। 109 ये है शीतल। ठीक, अब इसके बाद जो है लेंगे 109 के बाद 110 पे बालिका है, इसका नाम क्या है, सलमा। 110 सलमा। ये लंबाई जो है क्रम से आपकी बढ़ती हुई है। ठीक, अब इसके बाद जो है हम आगे देखेंगे तो आगे आपका 110 के बाद 111 आ जाएगा, ये भी बालिका है, इसका नाम क्या है, आफरीन। 111 आफरीन। ठीक, इस प्रकार से इसको आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। पाँच पूछा है तो 111 के बाद हम एक और जाएंगे तो 112 ये भी जो है एक बालिका है जिसका नाम है मरिया। 112 और ये क्या नाम है इसका, मरिया। इस प्रकार से आंकड़ों की मदद से हम क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से और सरलता से सॉल्व कर सकते हैं, जो कि हमको बहुत ही अवेलेबल चीज़ों में मिल जाता है। अब इतने बड़े फॉर्मेट में हमने जो है सारे डिटेल्स को कवर करके रखा है और इसमें आप इतने सारे क्वेश्चंस को आसानी से यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। इस प्रकार बच्चों की आयु, भार, लंबाई, परीक्षा में प्राप्तांक, गांव में किसानों की भूमि, शिक्षा, आय, भवन, भवन में कमरों की संख्या, जनसंख्या आदि सूचनाओं एवं तथ्यों को आंकड़े के रूप में एकत्र करके सारणी बनाई जा सकती है। अब यहाँ पर हमने क्या चीज़ें सीखी हैं उसको देख लेते हैं। तथ्यों या सूचनाओं के समूह को आंकड़े कहते हैं तथा इन्हें संख्याओं में लिखा जाता है। जो तथ्य होती हैं या सूचनाएं होती हैं उनको हम आंकड़े कहते हैं और इन्हें संख्याओं के रूप में लिखा जाता है। आंकड़ों को सारणी के रूप में प्रस्तुत करना सारणीयन या सारणी बनाना कहलाता है। सारणी की सहायता से तथ्यों की तुलना करना, विश्लेषण करना और निष्कर्ष निकालना एवं निर्णय लेना जो है हमने इस चैप्टर के माध्यम से सीखा है। उसके बाद ये अभ्यास प्रश्न है जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ जो है चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.